दोस्तन अश्कार में राम्पुर और सिर्मौर में भाजपा हो जाए साथान सतना जिले की रामपुर भगेलान विदान सभा को बीजेपी 120 जीता हुआ मानकर चल रही है वैसे ही रीवा में सिर्मौर विदान सभा को भाजपा सब से सुरक्चित जीत मानकर चल रही है मगर मुझे ऐसा प्रतीत हो रहा है कि कांग्रेस कुछ ऐसे राजनेतिक खेल खेलने में लगी हुई है जिससे बीजेपी की बाजी पलग सकती है कांग्रेस नेता दिगविजय सिंग कुछ दिनों पहले विंद के दोरे पर आये हुए थे सतना जिले में वह सिर्फ रामपुर बगेलान विधान सबाही गए और वहाँ भाजपा के बड़े नेता वापूर विधायक प्रभाकर सिंग से मिले और चले गए अब उनका दूसरी बार विंद चेतर में आना हुआ है और दिगविजय सिंग रिवा जिले के सिर्मोर विधान समा चेतर में पहुचे है कांग्रेस खासकर दिगविजय सिंग का दौरा होना यह तो दर्साता है कांग्रेस किसी बड़े खेल की जाल बिछाने में लगी हुई है जैसे भाजपा नेता कांग्रेस की जीती हुई सीटों पर ज़्यादा फोकस कर रहे हैं इन्हें कैसे जीता जाए जैसे सत्ना जिले की चित्रकूट और रहगाओं संभावता उसी प्रकार कांग्रेस भी भाजपा की सीटों पर कुछ ऐसा राजनेतिक ताना बाना बुन रही है जिसे भाजपा अजे मान कर चल रही है शायद कांग्रेस की रणनी के कुछ ऐसी बन रही है कि भाजपा के लोगों को असंतुष्ट भाजपाईयों से उलजाया जाए यानि भाजपा नेताओं को भाजपा नेता ही चुनाव हराएं ऐसे में कांग्रिस की जीत आसान हो सकती है इस पर आपके क्या विचार है कमेश वाक पर लिख कर बताएं धन्यवाद दोस्तों